11 जनवरी दिन गुरुवार, बड़ी अमावस्या पर दुर्लभ योगों से धनु राशि के सभी जातक सफलता के झंडे गाड़ेंगे। जरूर करें ये काम। शनि नक्षत्र और सूर्य नक्षत्र परिवर्तन। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। धनु राशि के सभी जातकों का हार्दिक अभिनंदन है। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाएं। यहाँ पर मिलेगी धनु राशि से संबंधित दैनिक राशिफल आपको रोज। साथ ही जानेंगे धनु राशि का 11 जनवरी का दिन तिथि नक्षत्रों परिवर्तन से किस प्रकार प्रभावित होने वाला है, किस प्रकार के संयोग योग बनेंगे जो आपको लाभान्वित करेंगे। 11 जनवरी दिन गुरुवार को चंद्रमा जो है धनु उपरांत मकर राशि में संचरण करेंगे। साथ ही कल पोह मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है मित्रों। इस दिन गुरु सूर्य का नव पंचम राजयोग बनने जा रहा है, जो आपके लिए बेहद खास रहने वाला है। बुधादित्य राजयोग सूर्य और बुध की युति से बनेगा बुधादित्य राजयोग। सूर्य और मंगल की गोचर से बनेगा आदित्य मंगल राजयोग। हर्षण योग और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र का शुभ संयोग बना रहेगा, जिसके प्रभाव से कल धनु राशि के जातकों की कुंडली में गुरु ग्रह की मजबूत स्थिति बनेगी और विष्णु भगवान का आशीर्वाद आपको और आपके परिवार को मिलने वाला है। धनु दैनिक राशिफल में आपको शुरुआत करते हैं। आपका दिन किस प्रकार रहेगा, दिनचर्या पर प्रभाव किस प्रकार रहेगा इन सभी योगों का और इन सभी नक्षत्रों का। दोस्तों तो 11 जनवरी का दिन आपके लिए खान पान पर थोड़ा नियंत्रण बनाने के लिए रहेगा। आपको अपने खान पान पर थोड़ा नियंत्रण बनाना होगा, नहीं तो आपको कोई पेट से संबंधित कोई भी समस्या हो सकती है। बैंकिंग क्षेत्रों में जो कार्यकर्ता हैं उनको अपने कामों को पूरा ध्यान से करना होगा। कुछ धन बचत की योजनाओं में भी आप लगा सकते हैं, क्योंकि अत्यधिक धन कमाई आपकी होने वाली है। आपको के प्रिय वस्तु जीवन साथी की ओर से भेंट स्वरूप प्राप्त होने वाली है। आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर रहेगी, इसलिए आप कुछ एक्स्ट्रा खर्च भी आसानी से कर पाएंगे, यानी आपकी आमदनी काफी अच्छी रहने वाली है। भाई बहनों का पूरा सपोर्ट मिलेगा। आपकी किसी पुराने मित्र से लंबे समय बाद मुलाकात होगी। विद्यार्थी विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण कर पाएंगे। आत्मविश्वास से पूरा दिन भरपूर रहेगा आपका 11 जनवरी का दिन। पुराने मित्रों से मुलाकात होकर मन खुश रहेगा पूरा दिन। कार्यस्थल पर चुनौतियों का सामना आपको काम से संबंधित करना पड़ सकता है। आपको चाहिए कि आपको ऑफिस पर व्यर्थ के विवाद से बचना होगा दोस्तों, कल ये आपके लिए सबसे बड़ी सावधानी है। अपने काम पर फोकस करें और किसी से अन्यार्थ में बातें ना करें। इससे नौकरी में प्रमोशन के चांसेस आपके बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसलिए ये बात हो रही है। पारिवारिक जीवन में सुख शांति बनी रहेगी और आय के नए स्रोत बनेंगे। व्यापार में भी तगड़ा मुनाफा। अब बात करते हैं कि धनु राशि के जातकों की 11 जनवरी का लव लाइफ कैसे रहने वाली है। अगर आप वैवाहिक है तो जीवन मजबूत रहने वाला वैवाहिक जीवन। प्रेम जीवन बिता रहे लोग अपने प्रिय की भावनाओं को समझने और उन्हें खुश करने की पूरी कोशिश कल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ ही कल गुरुवार का दिन धनु राशि के जातकों के लिए और बुजुर्गों के लिए बेहद खास रहने वाला है। बस आपको फॉलो करनी होगी एक छोटी सी टिप। सभी बुजुर्गों से अनुरोध है कि वो अपने स्वास्थ्य का बेहतर ध्यान रखें और सभी से अनुरोध है कि धनु राशि के सभी जातक और जातिकाएं हल्दी का तिलक करें और केले के वृक्ष की पूजा जरूर कीजिएगा।
हो सके तो पीले कलर के वस्त्र धारण करना अपना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपके गुरु हैं। जब किसी राशि के गुरु बलवान होते हैं तो उनके सारे काम बनते चले जाते हैं। ऐसे में आपको अपनी राशि के गुरु बृहस्पति को मजबूत रखने के लिए अगर आप व्रत नहीं कर सकते तो केले के वृक्ष की पूजा कीजिए और पीले वस्त्र धारण कीजिए, पीली चीजों का सेवन कीजिए। बस केले का सेवन आपको नहीं करना है दोस्तों। और कमेंट बॉक्स में जय गुरुदेव जरूर लिखिएगा।